प्रदेश के खबरों में मैं शितिजादेश मकाफ सभी का स्वागत करती हूँ डालत एक नजर आज की प्रदेश के खबरों पर कनोज में छेड़ छाड के मामले में दगबंगों ने युवक की गोली मार कर हत्या कर दी है हत्या के बाद शेटर को काली नदी में बहाने की तयारी थी लेकिन कुछ ग्रामिनों के देखने के बाद हत्यार के शेटर के नारे छोड फरार हो गये है युवक की हत्या के बाद गाउ में दोनों पक्षों में तनाव देखता है कनोच के सदर कोटवाली छेतर के तहसीपूर गाउं का मामला है यहां के चंदर किशोर का छेड़ छाड़ के मामले को लेकर काउं की कुछ यूफकों से विवाद हो गया था जिसमें चंदर किशोर ने कुछ यूफकों को बुरी तरह से बीट दिया था देर रात जवगाउं से बाहर गया तभी घात लगाए बैठे दबंग यूफकों ने बदला लेने की नियत से गोली मार कर उसकी निर्मम हत्या कर दी हत्यारे गोली मारने के बाद शवकों काली नदी में फेक में ही जा रहे थे कि कुछ दूरी पर क्रामीनों को देख वा शव नदी पर छोड़ कर फरार हो गया शवाम शवकों ने थोड़े दी पहले चेअल चाड़ कीती मेरे घर में ए तो हम लोगों के बीच में थोड़ा लड़ाई जग़डा हो गया था हत्य की सूशना पर स्पी अम्रेंद्र प्रसाथ सीह मौके पर बहुच गया और खुद जाश शुरू कर दी फॉरंसिक टीम ने भी मौके पर बहुच कर साक्षे जुटाने को तैयारी शुरू कर दी स्पी का कहना है कि पोस्ट बॉटम रिपोर्ट में मौत के कारणों की प्रिस्टी हो जाएगी उन्होंने कहा कि परीजनों की तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्च कर कारवाही की जाएगी यह चंदर किसोर लोधी नाम का दर्का है 22 साल उमर होगी तो इसका सो नदी की नारे तहसीपुर में मिला है घर से जहां पे सो मिला है उसकी दूरी करेग एक डेर किलो मेटर से उपर ही होगी शुवा में डायल हंडेट से इसके बारे में जानकारी पराप्त हुई कि एक बोडी मिली है पासी में तमंचा मिला है और हमारी फोरेंसिक टीम यहां पर आई है बरिष्टा दिकारी मैंने भी घटना अस्तल का मुएने किया और अभी उसका पॉस्मोंतन भर के हम लोग बेज रहे हैं और परिवार के तरफ से अभी तहरीर हम लोगो प्राप्त नहीं हुई है तहरीर प्राप्त होगी तो उसके इसाब से कारवाहि करते हुए और विवस्टा की जाएगी अगर इंतरकार प्रवाई को कह तो पुलीस की लापरवाही को उजागर कर देती हैं बताते हैं कि जब छेड़ खानी का विवाद पुलीस तक पहुचता था तब पुलीस ने कोई ठोस करवाही नहीं की थी जिसका नतीजा एक बेकसूर की हत्या के रूप में सामने आया है कन्नोत से नासिर हुसेन की रिपोर्ट पुलीस